छोड़ी लाखों की जॉब तो घर वाले हुए नाराज, बेटी ने दो बार UPSC Crack कर रचा इतिहास। ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो ये पूछते हैं कि दिल्ली ias की तैयारी के लिए जाना चाहिए कि नहीं। यूपीएससी सिविल सर्विस जैसी कठिन परीक्षा को एक बार पास होना मुश्किल होता है। वहीं ias Priya Rani का नाम सामने आता है, जिन्होंने UPSC एग्जाम को दो बार क्रैक कर इतिहास रच दिया है। बिहार के छोटे से गांव से आने वाली Priya Rani का UPSC सफर बेहद रोचक और प्रेरणादायक रहा है। आइए उनकी सफलता के पीछे के संघर्ष पर एक नज़र डालते हैं। ias Priya Rani. Priya Rani ने इस साल UPSC की परीक्षा दोबारा क्रैक की है। इस बार उन्हें ऑल इंडिया रैंक उनहत्तर प्राप्त हुआ और वो ias सर्विस के लिए सेलेक्ट हुई हैं। बेहद कम उम्र में UPSC दो बार क्रैक करके इतिहास रच दिया है। इंपॉर्टेंट सूचना, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ बहुत इंपॉर्टेंट रिसर्च रिपोर्ट का लिंक है, उन्हें जरूर पढ़ें। चलिए बढ़ते हैं आगे। बिहार की रहने वाली Priya Rani मूल रूप से बिहार के फुलवारी शरीफ की कुरकुरी गांव की रहने वाली हैं। बेहद साधारण परिवार से आने वाली प्रिया के पिता एक किसान हैं, वहीं उनकी माता एक गृहिणी हैं। हालांकि उन्होंने अपनी बेटी की पढ़ाई में कभी कोई कमी नहीं रखी। बीटेक की डिग्री। शुरू से पढ़ाई में अव्वल Priya Rani की स्कूलिंग होम टाउन से ही हुई है। स्कूलिंग खत्म होने के बाद उन्होंने इंजीनियरिंग का रुख किया। इसके लिए रांची में स्थित Birla institute of technology and science Besra में बीटेक कोर्स में एडमिशन लिया। प्रिया इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की डिग्री रखती हैं। बेंगलुरु में नौकरी। इंजीनियरिंग पूरा होते ही प्रिया को प्राइवेट कंपनी में जॉब मिल गई। उन्हें बेंगलुरु में एक कंपनी में हाई सैलरी पर जॉब करने लगी। इस दौरान उनका मन सिविल सर्विस में जाने का हुआ। उन्होंने जॉब छोड़ दी। नौकरी छोड़ने पर उनके परिवार ने काफ़ी नाराजगी जताई। दिल्ली में की तैयारी। Priya Rani ने यूपीएससी सिविल सर्विस की तैयारी दिल्ली में रहकर की। उन्हें अपने पहले ही प्रयास में सफलता हासिल हो गई। साल 2021 में उन्हें रैंक दो सौ चौरासी प्राप्त हुआ और वो ias सर्विस के लिए चुनी गई। यहाँ पर आपको बता दें कि अगर आप दिल्ली की बेस्ट ias कोचिंग ढूंढ रहे हैं तो वो है प्लूटस ias. ऐसे बनी ias. पहले प्रयास में सफलता हासिल होने के बाद प्रिया ने फिर से परीक्षा दी। साल 2023 की यूपीएससी सिविल सर्विस परीक्षा में उन्हें रैंक उनहत्तर से सफलता हासिल हुई और वो ias कैडर के लिए चुनी गई। इसी तरह के इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। Oureducation के इस न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि सबसे पहले कोई भी एजुकेशन न्यूज़ इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचे। आप लोग अपना ध्यान रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।